हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ स्कॉर्पियन बाइट के बारे में। मतलब अगर किसी को बिच्छू काट लेता है तो उसका क्या इलाज होता है, उसको क्या क्या करना चाहिए, कौन कौन सी दवाइयाँ दिया जा सकता है, कौन कौन से इंजेक्शन लगाए जा सकते हैं, क्या क्या करना चाहिए, ये बिच्छू क्यों काटती हैं, इसका क्या कारण होता है, मतलब सब कुछ ए टू जेड आप लोगों को एक ही वीडियो में पूरी तरह से समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तब तो जान लीजिए आपको बहुत ही बेहतरीन वीडियो मिल गया है, क्योंकि इस तरह की जानकारी बहुत ही बेसिक नॉलेज होता है और आप सभी लोगों को इसके बारे में पता ही रहना चाहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और सब कुछ एकदम आसान भाषा में समझते हुए चलते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल और केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए। कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। सबसे पहले अगर हम बात करें ये बिच्छू का डंक होता क्या है, ये जो बिच्छू होते हैं अटैक करती हैं तो ये क्या होता है। दोस्तों जो बिच्छू का डंक होता है बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक होता है, लेकिन ये अधिकतर हानिकारक भी होता है। डंक अगर किसी को मार देती हैं तो जलन होने लगता है, वहाँ पर चुभन होने लगता है और वहाँ पर साथ ही साथ लालिमा हो जाता है और लालिमा के बाद धीरे धीरे करके वहाँ पर झंझनाहट होने लगता है, वहाँ पर सूजन बनने लगता है। जो होती है बिच्छू, ये खुद को अपने आप बचाने के लिए ये डंक मारती हैं। इन्हें लगता है कि हम उनके ऊपर अटैक करने जाते हैं, लेकिन हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं रहता है, लेकिन फिर भी वो हमारे ऊपर अटैक कर देती हैं। उन्हें लगता है कि हम उनके ऊपर अटैक करने जा रहे हैं। तो अगर सिंपली रूप से हम बात करें कि ये जो बिच्छू का डंक होता है, ये डंक मारने का कारण क्या होता है, मैंने आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो भी बना दिया है, शॉर्ट वाला वीडियो जाकर के आप लोग चेक कर लेना कि ये जो बिच्छू होती हैं ये डंक कैसे मारती हैं। ये सबसे पहले क्या करती हैं, ये जो आगे यहाँ पर तो बना हुआ है, इससे हमारी त्वचा को बहुत तेज़ी से पकड़ लेती हैं और पकड़ के तेज़ी से खींचती हैं अपने तरफ, और खींचने के बाद ये जो पीछे बना हुआ है ये इनका डंक होता है। इसी के रास्ते ये तुरंत इसी से मारना, अटैक करना, एक ही जगह पर लगातार दो बार, तीन बार, चार बार ये डंक मारना स्टार्ट कर देती हैं और जो इनके अंदर वेनम होता है, जहर होता है, वो तुरंत इसमें त्वचा में छोड़ना स्टार्ट कर देती हैं, जिसके वहाँ पर दर्द होने लगता है, जलन होने लगता है, सूजन होने लगता है। ये सारे के सारे प्रॉब्लम देखे जाने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर बात यह आता है, बिच्छू जो डंक मारती हैं ये क्यों मारती हैं, इनके मारने का क्या कारण होता है, उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं और फिर सारी दवाइयों के बारे में हम बात करना स्टार्ट करेंगे। दोस्तों बिच्छू जो होता है ये आमतौर पर आबादी वाले इलाकों में ज़्यादातर रहते हैं। ये अक्सर लोगों के घरों में जो दरारें होती हैं वहाँ पर ये अपना घर बनाती हैं। वह अन्य छोटी जगहों पर ये जैसे चट्टान हो गए उसके नीचे ये रहने लगेंगे। जलायु मतलब जो पुराने पुराने लकड़ियाँ रखे रहती हैं, सड़े गड़े लकड़ी जो रहते हैं, या फिर जहाँ पर पुराने पुराने सामान रहते हैं, उस जगहों पर ज़्यादातर ये पाई जाती हैं। और अगर मान लीजिए हम लोग उस जगह पर जाते हैं, सामान को इधर उधर करते हैं, तो उन्हें क्या लगता है, उन्हें लगता है हम उनके ऊपर अटैक करने जा रहे हैं, उनके हम मारने जा रहे हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बिच्छू उनको मार देता है, काट लेता है, तो हमें बाद में पता लगता है, जब वो काट लेती हैं तब हमें पता लगता है वो तो यहाँ पे बिच्छू थी, हमें पहले नहीं दिखा था। तो इसी प्रकार से जो बिच्छू देखती हैं कि आप वहाँ पर आ रहे हैं तो वो तुरंत डंक मार देती हैं आपको। क्यों मारती हैं? क्योंकि उन्हें लगता है कि आप उनको मारने जा रहे हैं और वो अपनी रक्षा के लिए आपके ऊपर डंक मार करके वो जहर को डाल देती हैं आपके शरीर के अंदर।
और इसी प्रकार से बिच्छू लोग जो होती हैं डंक मारना स्टार्ट करती हैं और मेनली यही कारण होता है, इसी वजह से बिच्छू लोग क्या करती हैं, डंक मारती हैं। अब यहाँ पर बात यह आता है कि अगर किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया है, अगर मान लीजिए किसी को स्कॉर्पियन ने बाइट कर लिया है, बिच्छू ने काट लिया है, तब क्या होता है, उनमें क्या क्या प्रॉब्लम देखे जाते हैं। तो चार स्टेज में प्रॉब्लम देखे जाते हैं। सबसे पहला स्टेज होता है ये, ये दूसरा स्टेज होता है, ये तीसरा स्टेज होता है और ये लास्ट चौथा स्टेज होता है। ये चार स्टेज में देखे जाते हैं। अगर किसी को बिच्छू ने बाइट कर लिया है, काट लिया है, तो सबसे पहले स्टेज में क्या देखा जाएगा, वहाँ पर सूजन बन जाएगा, वहाँ पर बहुत तेज़ी से दर्द होगा। कहाँ पर दर्द होगा, जिस जगह पर उसने बाइट किया है, जिस जगह पर उसने काटा हुआ है, ठीक उस जगह पर सूजन बन जाएगा, लाल हो जाएगा, दर्द देखा जाएगा, ये सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं। दूसरे स्टेज में क्या देखे जाने लगते हैं कि वहाँ पर स्वीटनिंग होने लगेगा, उसके बाद हार्ट रेट भी बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, वोमिटिंग उल्टी भी हो सकता है, डायरिया भी हो सकता है, बार बार दस्त लगना और ब्रीदलेसनेस मतलब सांस लेने में भी प्रॉब्लम होने लगता है। तो ये कुछ दूसरे स्टेज में प्रॉब्लम देखे जाने लगते हैं। अगर हम बात करें बिच्छू का तीसरा स्टेज क्या होता है, अगर किसी को स्कॉर्पियन ने बाइट कर लिया है तो इनका तीसरा स्टेज क्या होता है, तो ब्लड का जो प्रेशर होता है वो भी बढ़ने लगता है, हार्ट बीट जो होता है ये इरेगुलर पैटर्न में बीट करने लगता है, हार्ट जो होता है फेलियर होने लगता है, लंग में प्रॉब्लम होने लगता है, वाटर भर जाना, यहाँ पर पल्मोनरी एडिमा हो जाना, ये सारे प्रॉब्लम तीसरे स्टेज में देखे जाने लगते हैं। ये बहुत ही बेसिक बात बता रहा हूँ जो कि प्रॉब्लम पेशेंट के अंदर देखे जाते हैं। अगर किसी को बिच्छू ने काट लिया है, बाइट कर लिया है, तो उनके अंदर ये सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं। ब्रेन में प्रॉब्लम हो जाना, सर में बहुत तेज़ी से दर्द होने लगना, लीवर, किडनी, ये सारे चीज़ों का फंक्शन जो होता है ये हैम्पर्ड हो जाता है, लीडिंग मल्टी ऑर्गेनम फेलियर, मतलब हमारे शरीर के अलग अलग अंग जो होते हैं इनके क्या होते हैं, जो वर्क होते हैं वो फेल हो जाते हैं, ना सही से दिमाग काम करेगा, उसके बाद सारे के सारे फंक्शन जो होते हैं वर्क करना सही से बंद कर देते हैं। तो अगर किसी को बिच्छू ने काट लिया है तो उनके अंदर मान लीजिए बाइट कर लिया है तो हर स्टेज में अलग अलग प्रोसेस देखा जाता है। ये पहला स्टेज, दूसरा स्टेज, जितना लेट होगा उतना ही ये सारे स्टेज देखते हुए जाते हैं। इसीलिए अगर किसी को बिच्छू ने काट लिया है तो जल्द से जल्द उनको इलाज करना चाहिए। अब क्या इलाज करना चाहिए उसको भी एकदम आसान भाषा में यहाँ पे समझाऊंगा। तो अगर किसी को बिच्छू ने काट लिया है तो क्या होता है, दर्द होता है, सूजन बन जाता है, लालिमा होने लगता है वहाँ पर। उसके बाद और लेट करेंगे तो heart rate, vomiting, diarrhoea, breathing problem, ये सारे के सारे प्रॉब्लम देखे जा सकते हैं। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं कि बहुत सारी बात आपने बता लिया है। दोस्तों इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूँ, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सएप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पर पहुंचेंगे। उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। स्कॉर्पियन बाइट के बारे में, स्कॉर्पियन बाइट का मतलब क्या होता है, बिच्छू काटना। तो अगर किसी को स्कॉर्पियन ने बाइट कर लिया है तो ये क्या होता है, बिच्छू का डंक बता दिया हूँ। बिच्छू अगर किसी को काट लेता है तो ये क्यों काटता है, इसका क्या कारण होता है, ये भी बता दिए हैं। अगर किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया है तो इनका क्या लक्षण देखा जाता है पेशेंट के अंदर, ये भी आप लोगों को बता चुका हूँ। अब यहाँ पर बात ये आता है कि अब इसका इलाज क्या होता है, अगर किसी को बिच्छू ने काट लिया है तो इसका क्या इलाज करें, क्या ट्रीटमेंट इसका होता है। तो चलिए एक एक करके सारे इलाज के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करने जा रहे हैं Scorpion Bite Treatment के बारे में कि अगर किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया है तो इसका क्या इलाज होता है। तो इलाज की बात करें तो सबसे पहला जो मेडिसिन होता है दोस्तों वो होता है लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन। थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूं तो यहाँ पर ये आपको दिख जाएगा, ये है लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन। ये एक ऐसा इंजेक्शन होता है जो कि जाइलोकेन के भी नाम से फेमस होता है। हिंदी भाषा में भी देखिए यहाँ पर लिखा गया है जो कि ये दो परसेंट है। ये जो होता है तीस एम एल का होता है। अगर हम बात करें लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन का तो ये इंडियन फार्माकोपिया का ये इंजेक्शन होता है। इस इंजेक्शन का क्या काम होता है दोस्तों, जो लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन होता है ये तो एक प्रकार का लोकल एनेस्थेटिक मेडिसिन होता है, लोकल एनेस्थेटिक ड्रग होता है। इनका क्या काम होता है देखिए, ये एक ऐसा इंजेक्शन होता है, पहले तो ये इंजेक्शन नहीं लगाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए अगर किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया है तो इस जगह पर जहां पर मान लीजिए डंक मारा हुआ है वहां पर देखना चाहिए तो उनके आगे का जो डंक होता है कभी-कभी इसी में टूट करके रह जाता है। तो सबसे पहला काम करना चाहिए कि इसको निकाल देना चाहिए। इसको निकालने के बाद ये लोकल एनेस्थेटिक ड्रग जैसे कि लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन जो है इसको कहाँ पर लगाया जाता है, इसको लगाया जाता है अफेक्टेड साइट में। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर बिच्छू ने डंक मार दिया है तो इसी के आसपास कहीं पर इस इंजेक्शन को लगा दिया जाता है। अब आप कहेंगे किस रूट से लगाया जाता है, तो इसको आईएम रूट से लगाया जाता है, इंट्रामास्कुलर लगाया जाता है, मांस में इसको लगाया जाता है अफेक्टेड साइट में। ये क्या होता है, ये एक ऐसा इंजेक्शन होता है जो कि पेन के रिसेप्टर को ब्लॉक कर देता है। जैसे कि मान लीजिए आपको एक एग्जाम्पल दे देता हूँ, जैसे ये हमारा शरीर है, ठीक, ये क्या है, हमारा शरीर है, ठीक, यहाँ पर ये हमारा शरीर है, यहाँ पर मान लीजिए बिच्छू ने डंक मार दिया है तो इस जगह पर डंक मारा हुआ है तो इसी के आसपास लगा दिया जाता है इंजेक्शन को, जिससे इसका जो दर्द होता है ये हमारे ब्रेन तक ना पहुंचे, इसीलिए इसको तुरंत लगा दिया जाता है इस इंजेक्शन को। वही बात किया जा रहा है यहाँ पर कि अफेक्टेड साइट में इसको इंट्रामास्कुलर के रूट से लगा दिया जाता है। इंट्रामास्कुलर का मतलब होता है मांस में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का जो मेन काम होता है ये हमारे पेन के रिसेप्टर, जो दर्द होता है उसके रिसेप्टर को ये ब्लॉक कर देता है, जिससे ये दर्द हमारे पूरे शरीर में ना फैले। और अगर किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया है तो जितना जल्द से जल्द हो सके तो ये इंजेक्शन लगा देना चाहिए, जिससे दर्द ज़्यादा ना बढ़े, जिसकी वजह से वहाँ पर ना सूजन हो ना लालिमा हो, ये सारे प्रॉब्लम ना देखे जाएं। इसके बाद एक और भी इंजेक्शन होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है, वो होता है हाइड्रोकार्टिसोन सोडियम सुसाइनेट इंजेक्शन। इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, इस इंजेक्शन के बारे में समझ लेते हैं। तो ये है कोर्ट यस के नाम से फेमस होता है। यहाँ पर देखिए ये है कोर्ट यस के नाम से फेमस होता है, जिसका कंपोजिशन होता है हाइड्रोकॉर्टिसोन सोडियम सुसाइनेट इंजेक्शन, जो कि एक प्रकार का इंडियन फार्माकोपिया का ये इंजेक्शन होता है। अब देखिए ये एक ऐसा इंजेक्शन होता है जिसको आप आईएम रूट से भी लगा सकते हैं, आईवी रूट से भी लगा सकते हैं, लेकिन इसको डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं कि इसको आईवी रूट से ही लगाया जाए। आईवी रूट से इसको क्यों लगाया जाता है, क्योंकि जिससे पेशेंट को जल्द से जल्द आराम मिले। और जो आपको पहले दवा बताए हैं उसको अफेक्टेड साइड पर लगाना है। अब यहाँ पर एक बात और आप लोगों को बता देता हूँ कि कोई भी अगर आप इंजेक्शन लगा रहे हैं तो वहाँ पर लिखा रहता है कि आप आईवी रूट से लगाएं कि आईएम रूट से लगाएं, लेकिन अगर केवल आईवी रूट से लिखा गया है तो आप आईवी ही रूट से लगाएं, उसको नस में ही लगाएं।
लेकिन अगर मान लीजिए I am root से लिखा गया है तो उसको I am root से लगाना चाहिए, मतलब उसको मांस में लगाना चाहिए। लेकिन अगर कहीं कहीं पर इस तरह से लिखा गया है कि इसको आईवी रूट से भी लगा सकते हैं, I am root से भी लगा सकते हैं, तो दोनों में से कोई भी रूट से लगा सकते हैं। तो इस प्रकार के इंजेक्शन को डॉक्टर लोग ज़्यादा से ज़्यादा आईवी रूट से ही लगाने के लिए बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस इंजेक्शन को जब आप नस में लगाते हैं तो थोड़ा सा पीछे की तरफ खींचते हैं, और जब पीछे की तरफ खींचते हैं तो जब इंजेक्शन में ब्लड आ जाता है तो लग जाता है, कन्फर्म हो जाता है कि हाँ ये इंजेक्शन नस में पहुँच गया है, तो तुरंत हम डायरेक्ट डिलीवर कर देते हैं ड्रग को ब्लड में। और जब कोई भी ड्रग डायरेक्ट हमारे ब्लड में जाता है तो उसका एक्शन जो होता है वो हाई होता है और पेशेंट को जल्दी से आराम मिल जाता है। तो अगर इस तरह से लिखा रहता है तो इसको ज़्यादातर आईवी रूट से लगाया जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए कहीं पर केवल और केवल लिखा गया है कि इसको I am root से लगाएं तो इसको I am root से ही लगाना है, मांस में ही लगाना है, तब मत सोचिएगा आप लोग किसको नस में लगा लेते हैं। तो ये सारी बातों का ध्यान हमेशा आप लोगों को रखना चाहिए। तो ये जो होता है हाइड्रोकार्टिसोन सुसाइनेट इंजेक्शन, इसको आईवी रूट से लगाया जाता है, वो भी इसको नस में लगाया जाता है। समझ गए? ये जो इंजेक्शन होता है ये हंड्रेड एम जी का इंजेक्शन होता है। इतना बात समझ में आया? तो ये सारी चीज़ होता है इसका ट्रीटमेंट। इनका क्या काम होता है? ये एक ऐसा इंजेक्शन होता है जो कि दर्द को ठीक करेंगे, लालिमा को ठीक करेंगे, सूजन को ठीक करेंगे। ये सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन को नस में लगा दिया जाता है। लेकिन जिस जगह पर बिच्छू ने बाइट किया है, जिस जगह पर इसने डंक मारा हुआ है, उसी के आसपास जस्ट लगाया जाता है लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन, जो कि लोकल एनेस्थेटिक का ये ड्रग होता है, जो कि उस जगह का दर्द हो गया, झंझनाहट हो गया, वहाँ पर सूजन ना बनने पाए, इसीलिए इस इंजेक्शन को डायरेक्ट उसी के आसपास मांस में लगा दिया जाता है, जिससे वहाँ का दर्द वहीं तक रह जाए और वहीं से ये ठीक हो जाए, इसीलिए इसको उस जगह पर लगाया जाता है। तो ये बात हो गया, अगर किसी को स्कॉर्पियन ने बाइट कर लिया है तो उसका क्या इलाज होता है, अगर किसी को स्कॉर्पियन ने बाइट कर लिया है तो उनमें क्या क्या लक्षण देखे जाते हैं, सारी की सारी बात मैंने आप लोगों को बता दिया है। चार स्टेज में इनके लक्षण देखे जाते हैं, चारों स्टेज के बारे में आपको पता रहना चाहिए और चारों स्टेज में से आपको याद रखना चाहिए कि पेशेंट के अंदर इनमें से चारों स्टेज में से कौन सा लक्षण दिख रहा है। इस हिसाब से पता लग जाता है कि कितना देर हुआ इसको स्कॉर्पियन के बाइट किए हुए। अगर ये वाला लक्षण दिख रहा है तो मतलब ये चौथा स्टेज चल रहा है। अगर ये सारे लक्षण, ब्लड प्रेशर हाई हो गया है, हार्ट बीट इरेगुलर पैटर्न में बीट कर रहा है, हार्ट फेल हो गया है, lung with water pulmonary oedema हो गया है, तो ये तीसरे स्टेज की बात चल रहा है कि ये पेशेंट तीसरे स्टेज में है अभी। और दूसरे स्टेज में अगर रहेगा तो क्या होगा, स्वेटिंग होने लगेगा, बहुत ज़्यादा घबराहट फील होने लगेगा, इंक्रीज हो जाएगा हार्ट रेट, वोमिटिंग देखा जा सकता है, चक्कर आना देखा जा सकता है, डायरिया का मतलब होता है बार बार दस्त होना, ये सारे प्रॉब्लम देखे जा सकते हैं और सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो ये दूसरा स्टेज होता है। और पहला जो स्टेज होता है वो होता है स्वेलिंग हो जाना, बहुत ज़्यादा वहाँ पर दर्द होना, झंझनाहट होना, तो ये सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं पहले वाले स्टेज में। इतना बात आपको समझ में आ गया होगा। और अगर किसी को बिच्छू बाइट करते हैं, स्कॉर्पियन बाइट करते हैं, तो इसको बाइट करने का क्या कारण होता है, ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि इन्हें लगता है कि हम इनके ऊपर अटैक करने जा रहे हैं, लेकिन हमने तो इसको देखा ही नहीं होगा, तब भी ये लोग अपना अपने बचाव के लिए अटैक कर देते हैं। इन्हें पहले पता लग जाता है कि हम इनको मारने जा रहे हैं और इसी वजह से अब लोग इनको देखते हैं तो तुरंत इनको मारने के लिए दौड़ जाते हैं। अगर ये किसी के ऊपर अटैक नहीं करते हैं तो इनको देख करके लोग भी इनको अटैक नहीं करते हैं। जैसे कि मान लीजिए चींटियाँ हो गई, चींटियाँ कितना ज़्यादा घूमती रहती हैं, तो क्या उनको दौड़ा दौड़ा कर लोग मारते हैं? नहीं मारते हैं। लेकिन ये जो होते हैं इनको लगता है कि इनको लोग मारने हुए आ रहे हैं, कोई भी आएगा तो इनको लगेगा कि हम मारने ही जा रहे हैं इनको, तो ये तुरंत उनको डंक मार देती हैं। और हम लोगों के अंदर भी यही बन गया है कि अगर हम इनको नहीं मारेंगे तो ये हमको मार देंगे। तो यही सारे प्रोसेस चलते रहते हैं और ये सारे इनके ट्रीटमेंट हो गए। I hope आप लोगों को ये सारी बात समझ में आया होगा। और आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में जाइए और अपना बात बताइए कि आज का वीडियो कैसा लगा। समझ में आया तो बहुत ही अच्छी बात है। जाने से पहले वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो लोग हमसे इंस्टाग्राम में पर्सनल जुड़ना चाहते हैं तो सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy जो चैनल का नाम है वो सर्च करके आप हमसे पर्सनल भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पर होता है complete. Thanks for watching video, like comment share and subscribe this channel.